हेलो एवरीवन, इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बजट, budgeting और budgeting control का एक ओवरव्यू दूँगी। बजट क्या होते हैं और इनको क्यों बनाना क्यों ज़रूरी है। लेकिन वो सब समझने से पहले हमें प्लानिंग और कंट्रोलिंग का मीनिंग क्लियर होना ज़रूरी है। प्लानिंग बेसिकली ये मैनेजरियल फंक्शन होता है और ये हमारी हेल्प करता है फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के डिटर्मिनेशन में, ताकि हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकें। प्लानिंग में ये डिसाइड किया जाता है आ, कि हम फ्यूचर के अंदर क्या करेंगे, कैसे करेंगे, कब करेंगे, कौन करेगा और कहाँ किया जाएगा। Okay, planning is deciding in advance what to do, when to do, how it is to be done, who will do it. तो ये सारे जो डिसीज़न होते हैं वो प्लानिंग में आते हैं। प्लानिंग की वजह से ही हम एक अच्छे रिज़ल्ट को अचीव कर सकते हैं। इसके बाद प्लानिंग के साथ साथ कंट्रोल की भी रिक्वायरमेंट होती है। अगर हम प्लानिंग को सक्सेस सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करना चाहते हैं तो हमें कंट्रोल की भी रिक्वायरमेंट है। कंट्रोल एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें हम ये देखते हैं कि जो हमने प्लान किया था क्या हम उसके अकॉर्डिंगली काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर उनमें कोई भी डेविएशंस होते हैं तो उनको हम सर्च आउट करते हैं, उनको हम फाइंड आउट करते हैं और उनको रिमूव करने के लिए करेक्टिव एक्शन लिया जाता है। तो जो कंट्रोल है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ज़रूरी एक्शन है ये, क्योंकि अगर हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो हम अपनी कमियों को, अपनी वीकनेसेस को फाइंड आउट नहीं कर सकेंगे। तो स्टैंडर्ड और एक्चुअल परफॉर्मेंस का जो कंपैरिजन है वो करना ज़रूरी है ताकि हमें डेविएशंस का पता चल जाए। तो प्लानिंग और कंट्रोलिंग ये दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए। अब अगर हम बजट की बात करें तो जो बजटरी कंट्रोल होता है ये भी कंट्रोल की एक टेक्निक के अंदर आता है, ये कंट्रोल के लिए एक टूल माना जाता है। तो जो टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करेंगे उसमें बजट का मीनिंग, बजटरी कंट्रोल क्या होता है, बजटरी कंट्रोल के क्या क्या फीचर्स होते हैं, एक सक्सेसफुल budgeting सिस्टम इसको इस्टेब्लिश करने के लिए क्या क्या रिक्विजिट्स हैं और बजटरी कंट्रोल के क्या क्या असेंशियल्स हैं, कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो बजटरी कंट्रोल के अंदर इंक्लूड होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले जो फर्स्ट स्टेप पर बजट का मीनिंग क्लियर होना ज़रूरी है कि बजट क्या होते हैं। बजट बेसिकली एक मॉनेटरी या क्वांटिटेटिव एक्सप्रेशंस होते हैं बिजनेस के प्लान का, कि जो भी हमने प्लान किया है या जो भी हमने पॉलिसीज़ बनाई है फ्यूचर टाइम के लिए, फ्यूचर पीरियड के लिए, तो उनको हम क्वांटिटेटिव फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं, मॉनेटरी फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं। budgeting में बेसिकली बजट को जब प्रिपेयर किया जाता है तो इस प्रोसीजर को हम budgeting बोलते हैं। तो बजट एक डॉक्यूमेंट होता है। बजट के अंदर हम डिसाइड करते हैं कि जो भी हमारी प्लान वगैरह है तो उनको हम मॉनिटरी टर्म में प्रेजेंट कर रहे हैं। और budgeting पूरी प्रोसीजर होती है जिसमें बजट को प्रिपेयर करने का और जो बाकी प्रोसीजर्स होती हैं लाइक प्लानिंग है, कोऑर्डिनेशन है, कंट्रोलिंग है, तो ये सारी एक्टिविटीज़ हम इंक्लूड करते हैं। तो बजट एक नैरो टर्म है और budgeting इससे वास्ट टर्म है। बजट के अंदर budgeting, बजट को budgeting के अंदर इंक्लूड किया जाता है। इसके बाद बजटरी control का मीनिंग क्या है? बजटरी control एक प्रोसेस होती है और ये क्या करती है, इसके थ्रू क्या किया जाता है of determining various budgeted figure of for the enterprise for the future period. और फिर हम उसको कंपेयर करते हैं कि पहले तो हम बजटेड फिगर को देखते हैं कि हमारे बजट्स क्या हैं, उनका कंपैरिजन एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ होता है। अगर दोनों में किसी भी तरह की डेविएशंस हैं, कोई वेरिएंसेस होते हैं तो उनको हम फाइंड आउट करते हैं और फिर उन वेरिएशंस को दूर करने के लिए करेक्टिव एक्शन लिया जाता है। तो ये सब बजटरी control में आते हैं। बजटरी control के अंदर हम क्या-क्या इंक्लूड करते हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं जो बजटरी control में आती हैं। तो सबसे पहला तो बजट को प्रिपेयर करके ऑब्जेक्टिव को सेट कर दिया जाता है कि हमने कौन से ऑब्जेक्टिव अचीव करने हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर क्रिएट कर दिए जाते हैं कि कौन किस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, कौन सा यूनिट, कौन सा डिपार्टमेंट किस पर्टिकुलर टास्क को पूरा करेगा। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर का डिसीजन लिया जाता है। फिर जो भी हमारी एक्चुअल फिगर्स हैं उनको हम रिकॉर्ड करते हैं। एक्चुअल फिगर्स मतलब जो एक्चुअल परफॉर्मेंसेज हैं तो उनको रिकॉर्ड किया जाता है। इसके बाद जो भी हमारी बजटेड फिगर्स थी और जो एक्चुअल फिगर्स हैं तो उन दोनों का कंपैरिजन होता है। अगर एक्चुअल परफॉर्मेंस हमारी कम है बजटेड नॉर्म से, फिर एक रेमेडियल एक्शन लिया जाता है। उसी तुरंत एक रेमेडियल एक्शन हमें लेना ज़रूरी है। अगर जो हमने बजट प्रिपेयर किया था और जो हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंसेज हैं उन दोनों में अगर किसी भी तरह की कोई भी डेविएशंस आते हैं तो उनको रिमूव करने के लिए करेक्टिव एक्शन हम लेते हैं। तो बजट और budgeting और बजटरी control ये तीनों अलग-अलग हैं। अगर हम बजट की बात करें तो बजट ब्लूप्रिंट होता है जिसके अंदर प्लान को क्वांटिटेटिव फॉर्म में प्रेजेंट किया जाता है। budgeting एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर बजट्स की फॉर्मुलेशन होती है और बजटरी control में वो सारे प्रिंसिपल्स आते हैं, प्रोसीजर्स आती हैं और प्रैक्टिसेस आती है ताकि हम अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकें।
नेक्स्ट जो टॉपिक है, ऑब्जेक्टिव क्या है बजटरी कंट्रोल के, तो बजटरी कंट्रोल क्यों करते हैं, इसके बेसिक मोटिव क्या होते हैं। तो इसका जो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव है वो है to ensure planning for future by setting of various budget. हम अलग-अलग बजट को बनाकर फ्यूचर के लिए प्लान से हम इंश्योर हो जाते हैं कि हम अपने टारगेट को अचीव कर पाएँगे। तो अगर हमने बजट बना लिया है तो हम ये मान के चलेंगे कि जो हमने फ्यूचर के लिए प्लान किया है, उसमें वो अप्रोप्रिएट होगा और हम अपने टारगेट को ईजिली अचीव कर सकेंगे। और बजटरी कंट्रोल का जो बेसिक मोटिव होता है to coordinate the activities of different department. अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए बजट बनाए जाते हैं, लेकिन उन सब के ऊपर एक मास्टर बजट होता है जिसके थ्रू उनकी एक्टिविटीज़ में एक कोऑर्डिनेशन को एस्टैब्लिश करने की, करने का एफर्ट्स किया जाता है। तो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स की एक्टिविटी में जो कोऑर्डिनेशन है वो बजटरी कंट्रोल से आता है। To operate various cost centre and department with efficiency, कि जो कॉस्ट सेंटर होते हैं, जिन सेंटर को एस्टैब्लिश करने का मेन मोटिव कॉस्ट को मिनिमाइज करना होता है, कॉस्ट कंट्रोल करना होता है। तो बजटरी कंट्रोल की वजह से ये जो कॉस्ट सेंटर हैं, डिपार्टमेंट है, वो ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाते हैं। तो ये भी एक मेन मोटिव होता है कि बजटरी कंट्रोल सिस्टम को एस्टैब्लिश किया जाता है। Eliminate of waste and increase in profitability, कि अगर कोई बजट प्रिपेयर नहीं किया जाएगा तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हम एफिशिएंटली काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो क्या रिक्वायरमेंट होती है कि किसी भी तरह की वेस्टेज ना हो और हमारी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज़ हो जाए, तो ऐसा पॉसिबल होता है बजटरी कंट्रोल से, क्योंकि हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंस को काउंट किया जा रहा है, उसको रिकॉर्ड किया जा रहा है फ्यूचर के रेफरेंसेस के लिए। इसके बाद एक्चुअल को स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर किया जाएगा और अगर कोई भी डेविएशंस होंगे तो जो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे तो उनको फाइंड आउट किया जाएगा। तो इसी वजह से ही कोशिश यही की जाती है कि वेस्टेज को एलिमिनेट किया जाए और प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाया जाए। To anticipate capital expenditure for future, budget की हेल्प से हम कैपिटल एक्सपेंडिचर को भी एंटिसिपेट कर सकते हैं कि फ्यूचर में जो भी हमने मशीनरी खरीदनी है, अगर हमें लैंड वगैरह परचेज़ करनी है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करवानी है, तो उनकी नीड का पता हमें बजट के बेस पर चल जाता है। To centralize the control system, पूरा का पूरा जो कंट्रोल सिस्टम है वो सेंट्रलाइज हो जाता है क्योंकि एक मास्टर बजट प्रिपेयर किया जाता है और उसके बेस पर ही उसके अकॉर्डिंगली ही सारे बजट्स को इम्प्लीमेंट करते हैं। Correction of deviations from the establish standard, इसका ऑब्जेक्टिव होता है कि जो भी स्टैंडर्ड हमने फिक्स किया था उनको हम एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर करते हैं और करेक्टिव एक्शन लेते हैं। फिक्सेशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, of various individual in the organisation. सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी हम फिक्स कर सकते हैं, मतलब कौन किस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, तो ये भी डिटर्मिनेशन बजटरी कंट्रोल की हेल्प से करना पॉसिबल हो जाता है। तो ये सारे ऑब्जेक्टिव हैं बजट को प्रिपेयर करने के। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड budgeting. एक अच्छे budgeting के क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं। सबसे पहला है involve person at different level while preparing budget, कि जब भी बजट को प्रिपेयर किया जाए तो हर डिपार्टमेंट के जो अलग अलग लेवल पर लोग काम कर रहे हैं तो सबके इन्वॉल्वमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि अगर सब लोग इन्वॉल्व होंगे तो उनको ये फीलिंग नहीं आएगी कि उनको ज़बरदस्ती पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, बजट को उनके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो एक तरह से उनको एक अटैचमेंट होगा ऑर्गेनाइजेशन के साथ अगर उनको इन्वॉल्व किया जाएगा बजट को प्रिपेयर करने में। Proper fixation of authority and responsibility, budget की हेल्प से जब एक अच्छी budgeting होती है तो उससे क्या होगा, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी को फिक्स किया जाए, मतलब एक अच्छी budgeting के लिए रिक्वायरमेंट होती है कि अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फिक्स कर दिया जाए। अगर हम किसी पर्सन को कोई काम करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं कि तुम्हें ये वाला काम करना है, तो उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है, हमें उसको अथॉरिटी भी असाइन करनी पड़ेगी। रिस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी दोनों साइड बाय साइड चलती हैं, बिना अथॉरिटी के रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना पॉसिबल नहीं होता है। तो ये मस्ट होता है कि अगर हम किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं तो उसको हमें अथॉरिटी भी डेलीगेट करनी होती है, तो वो फिक्सेशन किया जाता है, ये करना ज़रूरी है। टारगेट और बजट शुड बी रियलिस्टिक, कि जो भी बजट प्रिपेयर किए जा रहे हैं तो उनके टारगेट रियलिस्टिक होने ज़रूरी है कि हम उनको आसानी से अचीव कर पाए। Good system of accounting, budget के सक्सेसफुल इम्प्लीमेंट के लिए और क्या रिक्वायरमेंट होती है कि अकाउंटिंग का एक अच्छा सिस्टम होना ज़रूरी है। अकाउंटिंग क्या होगा कि जिसमें हम जो भी हमने किया है उसको हम प्रॉपरली रिकॉर्ड कर रहे हैं। रिकॉर्ड करने से होगा कि तभी हम स्टैंडर्ड को एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ कंपेयर कर पाएँगे। तो अकाउंटिंग का एक अच्छा सिस्टम होना रिक्वायर्ड है। Support of top management, budget के अंदर टॉप मैनेजमेंट की सपोर्ट होना ज़रूरी है। अगर टॉप मैनेजमेंट सपोर्ट नहीं करेगा तो हम बजट को सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएँगे। Actual result should be promptly reported, कि जो भी एक्चुअल रिजल्ट होते हैं जिनको हमने रिकॉर्ड किया है तो उनको उसी टाइम रिपोर्ट कर देना चाहिए उनके बारे में, ताकि टाइम पर करेक्टिव एक्शन लिया जा सके। तो ये कुछ फीचर्स हैं बजटरी कंट्रोल budgeting के। इसके बाद आता है रिक्विजिट Requisite of a successful budgetary system एक सक्सेसफुल बजटरी कंट्रोल सिस्टम के क्या क्या रिक्वायरमेंट है? तो सबसे पहला तो क्लैरिफाई ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव का क्लैरिफिकेशन होना ज़रूरी है। सब, सबको पता होना चाहिए कि क्या ऑब्जेक्टिव हैं जिनको हमें अचीव करना है और जो ऑब्जेक्टिव है वो रियलिस्टिक होने ज़रूरी है। ऑब्जेक्टिव सबको क्लियर होने चाहिए। अगर क्लियर ऑब्जेक्टिव नहीं होंगे तो जो गोल है, जो बजट है, वो खुद में अनरियलिस्टिक हो जाएगा, जिसको अचीव करना पॉसिबल नहीं होगा। सेकंड क्या रिक्वायरमेंट है? Proper delegation of authority and responsibility. Budget को प्रिपेयर करने के लिए इसका जो प्रिपरेशन होता है, वो मैनेजमेंट के हर एक लेवल पर किया जाता है। तो बजट बेसिकली फाइनलाइज तो टॉप लेवल मैनेजमेंट के थ्रू होता है, लेकिन इसका जो एग्जीक्यूशन होता है वो लोअर लेवल मैनेजमेंट पर होता है। तो अगर उनको पॉलिसीज़ को, प्रोग्राम को, स्ट्रैटेजी को इम्प्लीमेंट करना है तो उसके लिए उनको अथॉरिटी भी देने की ज़रूरत है। तो अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बीच में एक बैलेंस होना ज़रूरी है, उनका डेलीगेट करना ज़रूरी होता है। डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बहुत ज़रूरी होता है एक अच्छे बजटरी सिस्टम के लिए। प्रॉपर कम्युनिकेशन सिस्टम, एक इफ़ेक्टिव सिस्टम कम्युनिकेशन का इस्टेब्लिश करना रिक्वायर्ड होता है। कम्युनिकेशन टू वे होना ज़रूरी है, इन क्योंकि बजट के लिए क्या होगा, इंफॉर्मेशन के फ्लो का क्विक होना ज़रूरी है। तो ये जो कम्युनिकेशन है वो अपवर्ड डाउनवर्ड दोनों तरफ हो सकता है। अपवर्ड कम्युनिकेशन के थ्रू टॉप लेवल मैनेजमेंट को पता चल जाता है कि उन बजट को इम्प्लीमेंट करने में किस तरह की प्रॉब्लम को फेस किया जा रहा है, और अलग-अलग जो लेवल्स हैं उनकी रिपोर्ट, परफॉर्मेंस की जो रिपोर्ट है वो भी कम्युनिकेशन के थ्रू टॉप मैनेजमेंट तक पहुंच जाती है। बजट एजुकेशन, एम्प्लॉयज़ को प्रॉपरली एजुकेट करने की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि उनको बताने की ज़रूरत होती है कि budgeting सिस्टम के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। उनको इस बात में भी एजुकेट किया जा जाता है कि जो भी बजटरी सिस्टम बनाया गया है उसके सक्सेसफुल इम्प्लीमेंट में उनका कितना रोल रहेगा, उनकी क्या अथॉरिटी होंगी, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन उनको दी जाती हैं। Participation of employees, budgetary control system के लिए एम्प्लॉयज़ का पार्टिसिपेशन होना भी ज़रूरी होता है। एम्प्लॉयज़ के पार्टिसिपेशन के बिना हम अपने टारगेट को अचीव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बेसिकली जो प्रैक्टिकली उसका एग्जीक्यूशन होगा वो लोअर लेवल पर ही होता है। तो बजट जब बनाए जाते हैं तो उसके प्रिपरेशन में, उनके एग्जीक्यूशन में वर्कर के पार्टिसिपेशन की रिक्वायरमेंट होती है।
तो एम्प्लॉयज़ क्योंकि जब एम्प्लॉयज़ पार्टिसिपेट करेंगे तो वो हमें वैल्यूएबल सजेशंस भी देंगे। ठीक है, अगर उनका पार्टिसिपेशन नहीं होगा, उनके ऊपर ज़बरदस्ती थोप दिया जाएगा कि तुमने ये करना है तो वो इतना एफिशिएंटली नहीं कर पाते हैं। लेकिन बजट बनाने में अगर उनका पार्टिसिपेशन होगा तो वो ज़्यादा एफिशिएंटली उस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। Then flexibility आती है तो एक बजट के लिए और क्या रिक्वायरमेंट है कि उसका फ्लेक्सिबल होना ज़रूरी है। फ्लेक्सिबिलिटी किस फॉर्म में है कि बदलती सिचुएशंस के अकॉर्डिंग उस उसको बदला जा सके। अगर बदला नहीं जा सकेगा तो वो बजट एक प्रॉपर बजट हम उसको नहीं कह सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी का होना ज़रूरी है, क्योंकि हम ये जानते हैं कि बजट हमेशा फ्यूचर के लिए बनाए जाते हैं और फ्यूचर अनसर्टेन है। तो अनसर्टेनिटी की वजह से इस तरह के बजट बनाने ज़रूरी होते हैं ताकि अगर फ्यूचर में कुछ इस तरह की कंडीशन अराइज हो जाए कि उनको चेंज करने की रिक्वायरमेंट है तो ऐसा करना ईजिली पॉसिबल हो। जैसे अभी कोरोना टाइम था तो इसमें क्या हुआ कि अचानक से बहुत सारी चीज़ें बदल गई। तो ये चेंजेस अचानक से आते हैं और इनका इफ़ेक्ट सभी के ऊपर पड़ता है तो इसलिए फ्लेक्सिबिलिटी का होना ज़रूरी होता है। मोटिवेशन बजट को ह्यूमन बीइंग के थ्रू इम्प्लीमेंट किया जाता है और उनके इम्प्लीमेंटेशन की जो सक्सेस है वो डिपेंड करती है कि एम्प्लॉयज़ कितने इंटरेस्ट के साथ वो काम कर रहे हैं। तो हमें हर पर्सन को मोटिवेट करने की ज़रूरत है ताकि वो अपनी वर्किंग को इम्प्रूव करे, जिसकी वजह से budgeting जो है वो सक्सेसफुल हो सकता है। तो मोटिवेशन का भी एक प्रॉपर सिस्टम उसकी रिक्वायरमेंट होती है, एक प्रॉपर सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया जाता है। तो ये रिक्विजिट्स हैं एक अच्छे सक्सेसफुल बजटरी सिस्टम का। तो इसमें सबसे पहला क्लैरिफाइंग ऑब्जेक्टिव है, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्रॉपर डेलीगेशन होना ज़रूरी है, प्रॉपर कम्युनिकेशन सिस्टम होना ज़रूरी है, बजट के रिगार्डिंग एजुकेट करने की रिक्वायरमेंट होती है, हर एक एम्प्लॉय के पार्टिसिपेशन की रिक्वायरमेंट होती है, फ्लेक्सिबिलिटी का होना ज़रूरी है और एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करने की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो है असेंशियल और बजटरी कंट्रोल सिस्टम। तो बजटरी कंट्रोल के क्या क्या असेंशियल है, अगर हम उसको सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करने की रिक्वायरमेंट होती है। तो सबसे पहला है ऑर्गेनाइजेशन एंड बजटरी कंट्रोल, फिर आता है budget centre, budget manual, budget officer, budget committee और बजट पीरियड, और लास्ट में है डिटर्मिनेशन ऑफ की फैक्टर। तो जो इसका फर्स्ट फैक्टर है वो है ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल। बजटरी कंट्रोल का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा, किस लेवल पर कितने लोग होंगे। तो सबसे ऊपर जो इसका सबसे ऊपर का लेवल है वहाँ पर चीफ एग्जीक्यूटिव आते हैं बजटरी कंट्रोल के लिए, फिर बजट ऑफिसर होगा, एक प्रॉपर बजट कमेटी बनाई जाती है। इस बजट कमेटी के अंदर डिफरेंट डिपार्टमेंट के जो मैनेजर्स होते हैं वो इसके मेंबर होते हैं। जैसे Like production depart production department का प्रोडक्शन मैनेजर इसका मेंबर होगा, सेल डिपार्टमेंट का सेल्स मैनेजर इसका मेंबर होगा, ऐसे ही finance manager, personnel manager, account manager और रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैनेजर इसके मेंबर होते हैं। तो इनकी जो पूरी एक कमेटी होती है तो उनको बजट ऑफिसर उनकी हेल्प करता है बजट प्रिपेयर करने में, ठीक है। और पूरा जो होल्ड होता है वो चीफ एग्जीक्यूटर के हाथों में होता है। अब अलग अलग डिपार्टमेंट्स के लिए अलग अलग तरह के बजट बनाए जाते हैं। जैसे जो प्रोडक्शन मैनेजर है उसके अंडर प्रोडक्शन बजट और प्लांट यूटिलाइजेशन बजट होता है। प्रोडक्शन बजट और प्लांट यूटिलाइजेशन बजट है। सेल मैनेजर के अंडर सेल बजट और एडवर्टीजमेंट कॉस्ट बजट होते हैं। फिनांस मैनेजर के अंडर रिसिप्ट बजट और पेमेंट बजट आते हैं, क्योंकि फिनांस मैनेजर का जो मेन फ़ंक्शन होता है वो रिसिप्ट पेमेंट को कंट्रोल करना होता है, उनका अरेंजमेंट करना होता है। पर्सोनल मैनेजर के अंदर जो बजट आता है वो लेबर बजट है। अकाउंट मैनेजर कॉस्ट बजट होता है उसके अंडर, और रिसर्च एंड डेवलपमेंट में रिसर्च एंड डेवलपमेंट बजट होगा। तो इसमें जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वो ओवरऑल इंचार्ज होता है बजटरी सिस्टम का। फिर वो एक बजट कमेटी बनाती है रियलिस्टिक बजट को बनाने में, और एक जो बजट ऑफिसर होता है वो कन्वीनर होता है बजट कमेटी का, जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स के बजट को कोऑर्डिनेट करता है। तो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो मैनेजर होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं अपने डिपार्टमेंट्स के बजट के लिए। तो इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है बजट सेंटर। तो बजट सेंटर क्या होते हैं? A budget is that part और of organisation for which budget is to be prepared. तो बजट सेंटर वो पार्ट होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जिनके लिए हम बजट बना सकते हैं। बजट सेंटर कोई भी डिपार्टमेंट हो सकता है, या डिपार्टमेंट का कोई सेक्शन हो सकता है, या डिपार्टमेंट का कोई पार्ट हो सकता है। तो जब भी बजट सेंटर इस्टेब्लिश किए जाते हैं तो इनको इस्टेब्लिश करने का मेन मोटिव ये होता है कि हम पूरी ऑर्गेनाइजेशन को बजट के अंदर इन्वॉल्व कर सके, उनको कवर किया जा सके। Budget centre cost control purposes के लिए भी ज़रूरी होते हैं। जब हमें कॉस्ट को कंट्रोल करना है तो हर एक जो अलग अलग पार्ट हैं उनके लिए बजट सेंटर प्रिपेयर कर दिए जाते हैं। बजट सेंटर जो बनाए जाते हैं वो अलग अलग एरियाज़ के लिए अलग अलग होते अलग अलग एरियाज़ के फॉर्म में बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट है बजट मैनुअल। बजट सेंटर के बाद एक बजट मैनुअल बनाया जाता है। बजट मैनुअल बेसिकली एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके अंदर जो भी अलग अलग एग्जीक्यूटिव हैं उनकी ड्यूटीज़, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को एक्सप्लेन किया जाता है जो भी बजट से रिलेटेड हैं। तो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है which spell out the duties and also the responsibilities of various executive. तो बजट के अंदर हम क्या क्या इंक्लूड करेंगे? एक बजट मैनुअल है जो क्लैरिफाई करता है, वो डिफाइन करता है कि बजटरी कंट्रोल का ऑब्जेक्टिव क्या है और ये हमें ये भी बताता है कि इसके बेनिफिट्स और इसके प्रिंसिपल्स क्या होंगे सिस्टम के। सेकंड, ये ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को क्लियर करता है कि बजट मैनुअल के अंदर ड्यूटीज़ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो बता रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को एक्सप्लेन किया जाता है, जिससे पता चल जाता है कि कौन किस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। और बजटरी बजट मैनुअल के अंदर जो हम इंक्लूड करते हैं बजट मैनुअल में बेसिकली सैंक्शनिंग अथॉरिटी को की भी इंफॉर्मेशन होती है कि कौन बजट को सैंक्शन करेगा और उन अलग अलग मैनेजर की फिनांस पावर क्या रहेगी, कौन मतलब कौन किस लिमिट तक खर्चा कर पाएगा। एक प्रॉपर टेबल बनाई जाती है जिसमें मेंशन किया जाता है कि परफॉर्मेंस रिपोर्ट को कैसे सेंड किया जाएगा, किस टाइम पर सेंड किया जाएगा और पूरा एक सिस्टमेटिक कंट्रोल सिस्टम को इम्प्लीमेंट किया जाता है। फिर रिपोर्ट देने के लिए जो अलग अलग फॉर्म्स होंगे और उनकी कितनी नंबर ऑफ कॉपीज़ होंगी तो वो भी बजट मैनुअल के अंदर मेंशन करते हैं। बजट पीरियड का टाइम ड्यूरेशन कितना रहेगा और कंट्रोल पॉइंट क्या क्या होंगे उनको भी क्लियर किया जाता है कि किन किन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल किया जाएगा। फिर आता है कौन सी प्रोसीजर हमें फॉलो करनी है बजट को इम्प्लीमेंट करने में और कौन कौन से मेथड होंगे अकाउंटिंग के, ताकि अलग अलग जो एक्सपेंडिचर्स हैं उनको हम रिकॉर्ड रख सकें। बजट मैनुअल हेल्प करता है हर एक एम्प्लॉय को अपने रोल को समझने में कि उनके क्या रोल हैं, उनकी क्या ड्यूटीज़ हैं और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। ऐसा करने से किसी भी तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग अराइज नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट आता है बजट ऑफिसर। बजट ऑफिसर के पास क्या पावर होती है? बजट ऑफिसर बेसिकली एम्पावर्ड होता है कि वो अलग अलग फंक्शनल हेड ने जो बजट प्रिपेयर किए हैं तो उनकी वो स्क्रूटनी कर सकता है। अगर उसको लगता है कि कहीं पर चेंज करने की रिक्वायरमेंट है तो उसको चेंज भी कर सकता है। तो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की जो परफॉर्मेंसेज होती हैं उनके बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन इस बजट ऑफिसर को दी जाती है, जिससे बजट ऑफिसर को अगर लगता है कि कहीं पर चेंज की ज़रूरत है तो वो चेंज कर सकता है। तो बहुत इम्पोर्टेंट होता है इसका जो रोल है बजट बनाने में। Then next आता है बजट कमेटी। बजट कमेटी में बहुत सारे मेंबर होते हैं, इसके नाम से क्लियर है कि एक कमेटी है।
बेसिकली अगर हम एक स्मॉल स्केल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो वहाँ पर अकाउंटेंट ही रिस्पॉन्सिबल होता है बजट को प्रिपेयर करने में और उसके इम्प्लीमेंटेशन में। लेकिन जो बड़े स्केल की ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं तो वहाँ पर एक कमेटी बनाई जाती है और इस कमेटी के मेंबर कौन होते हैं? डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो मैनेजर होते हैं उसको इस कमेटी के मेंबर बनाया जाता है। वो सारे इस कमेटी के मेंबर होते हैं। कमेटी बजट्स को प्रिपेयर करने में के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है और उनके एग्जीक्यूशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होती है। बजट ऑफिसर इस कमेटी के कोऑर्डिनेटर की फॉर्म में काम करता है, वो कन्वीनर होता है। उसके मतलब उसके अकॉर्डिंगली ही कमेटी डिसीज़न लेती है। तो एक कोऑर्डिनेशन की तरह, कोऑर्डिनेटर की तरह काम करता है बजट ऑफिसर। फिर आता है budget period. Budget period basically क्या है? एक ऐसा पीरियड होता है is the length of time for which a budget is prepared, कि कितने टाइम के लिए हम बजट बनाने वाले हैं, तो वो जो पूरी लेंथ होती है, वो जो टाइम होता है, तो उसको हम बजट पीरियड बोलते हैं। ये अलग अलग इंडस्ट्रीज़ के लिए अलग अलग हो सकता है, या एक इंडस्ट्रीज़ के लिए अलग अलग जो एरियाज़ हैं उनके लिए अलग अलग जो यूनिट है, जो डिवीज़न है, उनके लिए अलग अलग बजट बनाए जा सकते हैं। तो वो भी बहुत सारी सिचुएशंस के ऊपर डिपेंड करता है, बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। तो बजट का टाइप क्या होगा? जैसे आ, सेल बजट है, परचेज बजट है, कैपिटल एक्सपेंडिचर बजट है, रॉ मटेरियल परचेज बजट है। तो अगर हम एक परचेज बजट या सेल बजट की बात करें तो इसमें जो टाइम ड्यूरेशन होती है वो मोस्टली केसेस में वन ईयर की होती है। लेकिन अगर हम एक कैपिटल एक्सपेंडिचर बजट की बात कर रहे हैं जहाँ पर हमें किसी बड़ी मशीनरी को इंस्टॉल करना है, कोई प्लांट वगैरह ख़रीदना है, तो उस केस में जो बजट का टाइम ड्यूरेशन होगा वो तीन से पाँच ईयर्स के लिए हो सकता है। सेकंड टाइम कितना होगा डिपेंड करता है कि कौन से प्रोडक्ट हम बना रहे हैं, उनकी नेचर क्या है, फिर फिनांस कितने टाइम पर हमारे पास अवेलेबल होगा, और साइकिल जो है उनकी सिचुएशंस क्या हैं, और ट्रेड साइकिल की लेंथ कितनी है। तो इन सारे फैक्टर को ध्यान में रखते हुए बजट प्रिपेयर किए जाते हैं। फिर इसका जो लास्ट स्टेप आता है वो है determination of key factor. Budget जब बन जाते हैं आ, हर एक फंक्शनल एरिया के लिए, तो उसके बाद हमें की फैक्टर को डिटरमाइन करना होता है।